T20 World Cup का तीसवा मुकाबला रवी वर 30 वक्तूबर को भारत और दच्छीन अफरीका के बीच खेला जाएगा ये मुकाबला पर्त में होगा भारतिय टीम पकिस्तान और निदेल लेंड को हराने के बाद मजबूत अफरीकी टीम को हराने के लिए उतरेगी दूसरी और दच्छीन अफरीका ने अपने पिछले मैच में बंगला देश को बुरी तरह से हराया था जिम्बावे के खिलाप इसका मुकाबला बारिस की वज़ा से रध हो गया था पर्थ में ये मैच साम 7 बजे से सुरू होगा उस समय भारतिया समय के मुटाबिक 4 बच कर 30 मिनिट हो रहे होंगे एदर रिपोर्ट के मुटाबिक पर्थ में रवी वार को साम 7 बजे से बारिस की समभावना नहीं है भारतिया टीम अगर साउट अफरीका को हरा देती है तो वह सिमी फाइनल में पर्वेस कर लेगी और पहला अस्थान बरकरार रखेगी बात साउट अफरीका के सेडियूल की करे तो इस टीम को भारत पकिस्तान के इलावा नीदेरलेंड के खिलाब तीसरा मैच खेलना है अगर अफरीकन टीम दो मैच जित लेती है तो वह सिमी फाइनल में पर्वेस कर लेगी वही बात जिमबाबे की करे तो उन्हें भी भारत के खिलाप और बंगलादेश के खिलाप मैच जितने होंगे तब जाकर वह सिमी फाइनल में पर्वेस कर सकती है और इस तरह पकिस्तान उन्हें हार का सामना करना पड़ा है वहीं एक मैच का नतीजा नहीं निकल पाया है आपको क्या लगता है क्या भारतिया टिम साउथ अफरीका को असानी से हरा देगी कुमेंट कर जरूर बताएं और चाइनल को सस्क्राइब कर लें ताके किर्केट से जुड़ी तमाम खबरे आप तक पहुंचती रहें